आज हम पढ़ेंगे INTELLECTUAL DISABILITY में सब टॉपिक है early intervention, शीघ्र हस्तक्षेपण। शीघ्र हस्तक्षेपण तभी किया जा सकता है जब हम बच्चे की पहचान कर पाएँ। तो हम पहले पढ़ते हैं जो बौद्धिक अक्षम बच्चे हैं उनकी पहचान कैसे की जा सकती है। यहाँ पर क्राइटेरिया दिया गया है जिसके आधार पर जो बौद्धिक अक्षम बच्चा है उसकी पहचान की जा सकती है। सामान्य बच्चों के विकास के क्रम को ध्यान में रखते हुए अवरोध या विलंब का पता लगाया जा सकता है। फिर सेकंड पॉइंट है बच्चों की बौद्धिक अक्षमता शीघ्र जांच करने के लिए राष्ट्रीय मानसिक विकलांग संस्थान NIMH द्वारा 3 स्क्रीनिंग शेड्यूल विकसित किए गए हैं जो कि इस प्रकार हैं। जो NIMH है उसने 3 स्क्रीनिंग शेड्यूल है जो बौद्धिक अक्षम बच्चे को आइडेंटिफाई करने के लिए तैयार किए हैं, वो इस प्रकार हैं। फर्स्ट स्क्रीनिंग शेड्यूल संख्या 1, ये है 3 वर्ष से जो कम आयु के बच्चे हैं उनको आइडेंटिफाई करने के लिए। इसमें 11 चरण हैं व 2 अन्य चरण हैं, यानी इसमें क्या है 11 स्टेप्स हैं और 2 अन्य स्टेप हैं, स्टेजेस हैं। सेकंड है स्क्रीनिंग शेड्यूल संख्या 2, इसमें क्या कहा गया है 3 से 6 वर्ष के बच्चों के लिए है और इसके अंतर्गत क्या है, यस या नो में रेस्पॉन्स दिया जाता है। यदि बच्चा हाँ में रेस्पॉन्स देता है तो उसके जो बौद्धिक अक्षम होने की संभावना ज़्यादा रहती है। फिर नेक्स्ट आते हैं स्क्रीनिंग शेड्यूल संख्या 3, ये है 7 वर्ष या उससे अधिक आयु के बच्चों को आइडेंटिफाई करने के लिए। इसमें भी क्या है, रेस्पॉन्स हाँ या ना में दिया जाता है, हाँ या नहीं में दिया जाता है। और अगर उत्तर बच्चे का हाँ में होता है तो उसके बौद्धिक अक्षम होने की संभावना ज़्यादा रहती है। अब ये जो फर्स्ट शेड्यूल है जिसमें मैंने बताया था स्टेजेस 11 है और 2 अन्य स्टेजेस दी गई हैं जो डिफरेंट फैक्टर्स हैं 2 वो दिए गए हैं। इसमें हम फर्स्ट शेड्यूल में देखते हैं जो 3 वर्ष से नीचे के बच्चों को आइडेंटिफाई करने के लिए है। इसमें दिया गया है, मैंने यहाँ पे कॉलम बना रखी है, एक में स्टेज नंबर डाले हुए हैं, सेकंड कॉलम में है चाइल्ड्स प्रोग्रेस, फिर नेक्स्ट में है नॉर्मल डेवलपमेंट, एज रेंज दे रखी है जो नॉर्मल बच्चों में होती है डेवलपमेंट इस टाइम पीरियड में, और अगर डिलेड डेवलपमेंट है तो वो उसकी रेंज क्या है। फर्स्ट दिया गया है रेस्पॉन्स टू नेम और वॉइस। नॉर्मल बच्चे में बच्चा 1 से 3 महीने में रेस्पॉन्स कर देता है, लेकिन अगर बच्चा डिले कर रहा है 4 मंथ तक तो उसको इस बेसिस पर भी आइडेंटिफाई किया जा सकता है।
लेकिन इसको लेबल नहीं दिया जा सकता। अभी इसके और बहुत स्टेजेस हैं जिनका भी रेस्पॉन्स है हाँ में होना ज़रूरी है कि यह एक आईडी बच्चा है, सब में इसमें डिले है उसकी डेवलपमेंट। फिर सेकंड है स्माइल्स एट अदर्स। नॉर्मल बच्चा 1 to 4 month में करता है, डिले डेवलपमेंट 6 मंथ तक हो सकती है। थर्ड, होल्ड्स हेड स्टेडी, यानी सिर को स्थिर रखना। नॉर्मल बच्चे में क्या रेंज है? 2 to 6 month और डिले डेवलपमेंट 6 मंथ्स तक। फोर्थ है सिट्स विदाउट सपोर्ट, बिना सहायता के बच्चा बैठ पाता है। नॉर्मल बच्चे में होते हैं 6 to 10 month और डिले डेवलपमेंट 12 month। Fifth है स्टैंड्स विदाउट सपोर्ट, बिना सहायता के खड़ा हो पाता है। नॉर्मल बच्चे में ये डेवलपमेंट रेंज कितनी होती है? 9 to 14 month और डिले डेवलपमेंट 18 मंथ। फिर सिक्स्थ है वॉक्स वेल, अच्छे से चल पाता है। नॉर्मल बच्चे में होती है 10 to 20 month और delayed 20 months. Seven, talks in 2 to 3 word sentences. Normal development age range है 16 to 30 months, delayed 3 years. Eighth है ईट्स और ड्रिंक्स बाय सेल्फ, यानी स्वयं से खा पाता है, पी पाता है। तो नॉर्मल रेंज क्या दी गई है डेवलपमेंट? 2 to 3 और डिलेड है 4 इयर्स। फिर नाइन्थ आती है टेल्स his name, अपना मतलब नाम बता पाता है, 2 से 3 साल का बच्चा। ये नॉर्मल डेवलपमेंट रेंज दी गई है, delay development 4th year. 10th है हैज़ टॉयलेट कंट्रोल, मतलब उसका अपने टॉयलेट पर कंट्रोल है। नॉर्मल बच्चे में होता है 3 to 4 year range है और डिलेड 4th year. 11th है अवॉइड सिंपल हैजर्ड्स, जो सिंपल आसान जो हैजर्ड्स है, मुश्किलें आती हैं जो उसके रास्ते में, उनको अवॉइड कर पाता है, उनसे बच पाता है। नॉर्मल बच्चे में क्या होता है एज रेंज 3 to 4 year और डिले डेवलपमेंट 4th year. और अदर फैक्टर्स हैं जो अदर स्टेजेस हैं 2, 12th and 13th। 12th में फिट्स, इसके रेस्पॉन्स है येस या नो। 13 है हैड फिजिकल डिसेबिलिटी, उसे कोई शारीरिक अक्षमता है या नहीं है, इसका भी रेस्पॉन्स क्या है, येस या नो। नोट दिया गया है यहाँ पर, if the child is found to be delayed in any of the stages given from 1 to 11 and if the child has fits और फिजिकल डिसेबिलिटी, सस्पेक्ट मेंटल रिटार्डेशन। इसमें ये कहा गया है कि जो ऊपर 11 स्टेजेस दी गई हैं, 11 स्टेजेस दी गई हैं, उनमें से अगर किसी में बच्चा डिले पाया जाता उसकी डेवलपमेंट और उसके साथ ही उसको फिट्स हैं और फिजिकल डिसेबिलिटी है तो वो सस्पेक्टेड है वो बच्चा कि उसको मेंटल डिसेबिलिटी, मेंटल रिटार्डेशन यानी INTELLECTUAL DISABILITY हो सकती है। आजकल हम मेंटल रिटार्डेशन की जगह INTELLECTUAL DISABILITY word use करती हैं। फिर जो सेकंड शेड्यूल है जो 3 से 7 साल के बच्चों के लिए बनाया गया है, उसमें क्या है, हमें क्या ऑब्जर्व करना है, वो चीज़ें दी गई हैं बच्चे में उसको आइडेंटिफाई करने के लिए, उसके रेस्पॉन्सेज हैं यस या नो। और पीछे मैंने बताया था अगर हाँ होती हैं रेस्पॉन्सेज तो बच्चे के आईडी होने के चांसेस होते हैं। फर्स्ट है compared with other children, did the child have any serious delay in sitting, standing और वॉकिंग। अगर बच्चे को अन्य बच्चों से कंपेयर किया जाता है, क्या बच्चे की बैठने में, खड़े होने में, चलने में कोई डिले है, इसका रेस्पॉन्स यस या नो में है। सेकंड क्वेश्चन है does the child appear to have difficulty in hearing, क्या बच्चे को सुनने में कोई दिक्कत है। थर्ड है does the child have difficulty in seeing, क्या बच्चे को देखने में कोई समस्या है। फिर है when you tell the child to do something does he seems to have problem in understanding what you are saying. जब बच्चे को मतलब हम कुछ बोलते हैं तो क्या बच्चा उसको समझ पाता है या उसको समझने में कोई समस्या होती है कि हम क्या कह रहे हैं। फिर फिफ्थ है does the child sometime have weakness and stiffness in the limbs and और difficulty in walking और मूविंग his arms. फिर ये कहा गया है कि क्या बच्चे को कभी कभी कमजोरी महसूस होती है या कुछ मतलब खिंचाव महसूस होता है अपने पैरों में चलते हुए या अपनी हाथों को जो बाजुएं हैं उनको घुमाने में। फिर नेक्स्ट है सिक्स्थ है does the child sometimes has fits, becomes rigid और लूजेस कॉन्शियसनेस। बच्चे को क्या कभी फिट्स आते हैं या वो अपनी जो चेतना है उसको खो देता है। सेवन्थ है does the child have difficulty in learning to do like other children of his age. क्या बच्चा सीखने में कठिनाई, किसी भी चीज़ को सीखने में कठिनाई महसूस करता है जो उसकी उम्र के बच्चे कर पाते हैं। एट्थ है is the child not able to speak at all, क्या बच्चा बिल्कुल ही नहीं बोल पाता है। और can't make himself understood in words और से एनी रिकॉग्नाइजेबल वर्ड, या बच्चा मतलब समझ नहीं पाता है किसी वर्ड को या किसी जिस बच्चे को वो वर्ड याद कराया गया है उस वर्ड को वो रिकॉग्नाइज नहीं कर पाता है।
पहचान नहीं पाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, is the child speech is any way different from normal? क्या बच्चे की जो स्पीच है वो नॉर्मल बच्चे से किसी भी तरीके से अलग है? नेक्स्ट है 10th question है, compare to other children of the same age, does the child appear in any way backward, dull और स्लो? जब बच्चे को उसी की उम्र के बच्चों से कंपेयर किया जाता है तो क्या बच्चा किसी चीज़ में उस बच्चे की कंपैरिजन में पीछे है, डल है या स्लो है, धीमा है? फिर नेक्स्ट जो थर्ड शेड्यूल है जो NIMH ने बनाया है, स्क्रीनिंग शेड्यूल 7 वर्ष और उससे अधिक बच्चों के लिए, उसमें क्या दिया गया है, अगर हम एक आईडी बच्चे को आइडेंटिफाई कर रहे हैं तो हमें क्या क्या चीज़ें ऑब्जर्व करनी पड़ेंगी। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, compared with the other children did the child have any serious delay in sitting, standing और वॉकिंग? इसमें भी वही फर्स्ट पॉइंट दिया गया है कि अगर उसी की उम्र के बच्चों के साथ उसको कंपेयर करते हैं तो क्या उस बच्चे को खड़ा होने में, बैठने में या चलने में कोई समस्या है। Second, can the child not do things for himself like eating, dressing, bathing and grooming? क्या बच्चा खुद से खाना नहीं खा पाता है, कपड़े नहीं पहन पाता है, नहा नहीं पाता है, कॉम्बिंग नहीं कर पाता है? Third, does the child have difficulty in understanding when you say do this और दैट? क्या बच्चा इस चीज़ को समझने में कठिनाई महसूस करता है जब आप उसको कहती हैं इसे करो उसे करो? Fourth, is the child speech unclear? क्या बच्चे की जो स्पीच है अनक्लियर है, स्पष्ट नहीं है? फिर फिफ्थ क्वेश्चन दिया गया, does the child have difficulty in expressing without being asked what the child has seen और हियर्ड? क्या बच्चा अपने आप से इस चीज़ को एक्सप्रेस करने में कठिनाई महसूस करता है जो बच्चे ने सुना है या देखा है? फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है six, does the child have weakness and stiffness in the limbs and the difficulty in walking और मूविंग his arms? इसमें क्या कहा गया है कि बच्चा क्या कमजोरी महसूस करता है या स्टिफनेस महसूस करता है अपने लिम्स में चलते हुए और अपनी आर्म्स को मूव करने में क्या उसको कठिनाई महसूस होती है? सेवन्थ क्वेश्चन है, does the child sometimes have fits, become rigids और लूजेस कॉन्शियसनेस? क्या बच्चा को कभी कभी फिट्स आते हैं, वो रिजिड हो जाता है, तनाव हुआ मतलब, और लूजेस कॉन्शियसनेस और अपनी चेतना खो देता है। Eighth question, compare to other children of his age, does the child appear in any way backward, dull और स्लो? और जब बच्चे को उसी की उम्र के बच्चों के साथ कंपेयर किया जाता है तो वो किसी भी तरीके से पीछे है उनसे, स्लो है या धीमा है।
If any of the above item is answered yes, suspect mental retardation. इसमें कहा गया है कि ऊपर दिए गए इन क्वेश्चंस में से अगर इनके आंसर्स हाँ हैं तो बच्चा क्या है, सस्पेक्ट है आईडी होने का, इंटेलेक्चुअल डिसेबल्ड होने का। इसमें नोट दिया गया है screening schedule 2 and screening schedule 3 ensure the prompt identification of every single mentally retarded children. Do not worry if the questions sometimes identify persons with handicap other than mental retardation. Such persons can be later assessed. Our chief concern is the identification of the mentally retarded child.
जो स्क्रीनिंग शेड्यूल 2 और 3 हैं, इनका जो मेन पर्पज़ क्या है, बच्चे की जो इंटेलेक्चुअल डिसेबल्ड बच्चा उसकी शीघ्र अतिशीघ्र पहचान करना। लेकिन चिंता करने की आवश्यकता नहीं है अगर कुछ क्वेश्चंस क्या हैं पर्सन्स को आईडी इंटेलेक्चुअल डिसेबल्ड होने की जगह जो हैंडीकैप हैं, पर्सन्स विद हैंडीकैप, जो अदर डिसेबिलिटी है, उन व्यक्तियों को आइडेंटिफाई कर देती हैं। ऐसे व्यक्ति बाद में भी असेस हो जाते हैं, लेकिन यहाँ पर इनका मुख्य जो कंसर्न है वो क्या है, एक इंटेलेक्चुअल बच्चे को आइडेंटिफाई करना। अब हम पढ़ेंगे acronyms related to special education. इसमें सी अल्फ़ाबेट से रिलेटेड एक्रोनियम्स हैं। फर्स्ट है CPRC। CPRC का यहाँ मतलब है community parent resource centre, community parent resource centre. Second है CSHCN, children with special health care needs, children with special health care needs. Next है CPIR, centre for parent information and resources, centre for parent information and resources. Next है COP, COP, community of practice, community of practice. Next है CAP, CAP, corrective action plan, corrective action plan. Thanks for watching.